नमस्कार मेरे फिजिक्स के सारे उस्ताद नाम शेकर काम फिजिक्स को इजी बना ला देखिए चप्टर नमर फोर के हमने तीन वीडियो अब तर प्लोड कर दी है बायोसावट लोग कम्प्लीट अप्लिकेशन ओब बायोसावट लोग कम्प्लीट आज हम बात करने वाले हैं बायो सावट लो का एक भाई है Amperous Circular Log भाई इसको क्यों खेरा हूं में इसको क्योंकि देखो बायो सावट लो की हेल्प से भी हमने Mantic Field ही निकाला था State Wire से Loop की Axis पे Loop के Center पे और अब Amperous Log का काम भी ही होता है Amperous Log से भी हम Mantic Field ही निकालते हैं बस यह थोड़ा सा उससे अलग मैथड है ठीक है? यहाँ भी वो चीज़ है जो हमने यहां First Chapter पड़े थी याद कीजिए First Chapter आपको ध्यान होगा तो वहाँ सबसे पहले हमने कुलाम स्लो पड़ा था कुलाम लो से हमने Electric Field निकाला था Electric Field निकाला था? नहीं Force निकाला था? Good Force निकाला था कुलाम लो से जो हमारा Formula था वो हमने यह Linear Act किया था लेकिन आप मेरे ख्याल में भूल गए थे कि Force upon Charge यानि इसी Formula को हमने यहां Put किया था और force upon charge हमें क्या देता है electric field देता है यानि हम यह के सकते हैं कि with help of clams low we calculate electric field ऐसा हमने किया था 5th chapter के end में आते आते हमने वहाँ एक theorem पड़ी थी and low पड़ा था gauss low या gauss theorem gauss low या gauss theorem पड़ा था basically gauss low या gauss theorem किसके यह थी electric flux बताने के लिए थी किसकी एक close surface electric flux बताने के लिए थी लेकिन हमने देखो gauss low की तीन application पड़ी थी infinite wire के लिए plane sheet के लिए और एक spare के लिए यह तीन हमने application पड़ी थी और उन तीन applications में हम क्या कर रहते थे हम उन तीनों चीद से our distance पे तीनों आपके charge जो क्या बहुत सकते हैं उसको charge conductor थे उनसे हमने क्या क्या था electric fill निकाला था using gauss theorem यानि gauss theorem basically किसके बारे में थी close surface से flux निकालने की थी लेकिन हमने उसका use करके electric fill निकाला यानि कुलाम low था ही अपने पास electric fill निकालने के लिए कुलाम slow तो हमारे पास था ही electric fill निकालने के लिए लेकिन वहाँ पे एक alternate method था वो क्या था using gauss theorem using gauss theorem हम electric fill भी निकाल रहे थे यानि कुलाम से भी और gauss से दोनों low से हम electric fill निकाल रहे थे उससे ही हम direct इस chapter को relate करते हैं अब इस chapter में क्या है हमारे पास बायो सावट low हमने पढ़ लिया है with the help of the बायो सावट low हमने क्या पढ़ा था हम electric fill निकाल रहे थे आज हम ampere circular low पढ़ रहे हैं वो वैसा ही है जैसा बायो सावट low को अगर मैं कुलाम low से compare करूँ तो gauss low को मैं किस से compare करूँगा ampere circular low से और अब आप देखना जैसे जैसे वीडियो में आगे बढ़ेंगे आप यह देखोगी कि कैसे यह दोनों चीजे एक जैसी सी है याद अखने के जुरत्य नहीं है ज्यादा बस समझने कही थोड़ी सी दीर है देखिए कहता क्या है पहले हम देख लेते हैं यह क्या कहता है कि अगर हम किसी current carrying वाय है चलो मैं ghost logo पहले से इसको थोड़ा सा connect कर देता हूँ ताकि आपको समझने में जाधी कद नहीं आए देखिए एक charge मैंने लिया क्योंकि electric field का source क्या होता है एक charge particle होता है अब हम chapter पढ़ रहे हैं किस क्या magnetic field का magnetic field का source क्या होता है एक current carrying conductor होता कि नहीं होता है अब वहाँ पर देखो ghost logo हमने कैसे apply की थी हमने इसके चारों तरफ एक Gaussian surface डो की आपको देखो आपने यहां भी एक Gaussian surface डो की थी एक infinite state याद किजिए एक slender draw किया था diagram से साइध हो सकता कि आपको याद करने में दिक्कत ना आए यहां भी हमने एक slender draw किया था अगर आपको दिक्कत ना आए और यहां पर हमने एक spade draw किया था यह तीनों के टीनों close surface थी यह close surface का नाम था कुछ याद कीजिए Gaussian surface नाम था क्या नाम था Gaussian क्या नाम था Gaussian surface नाम था क्या नाम था Gaussian surface नाम था जो की imaginary थी क्या थी वो imaginary surface थी actual में वह नहीं थी हम अपनी problem को solve करने के लिए assume कर रहे थे कि हम यहां पर ऐसी एक surface लेके आ रहे थे ठीक है वो गौस लो में तो यहां पर यह Gaussian surface आप अपने साब से draw कर रहे थे अगर आपको दियान हो तो तो Gaussian surface surface के पास क्या होता है surface के पास area होता है surface के पास क्या होता है area होता है अब देखो याद कीजिए Gaussian basically क्या थी यह आपका गौस ठोरम का formula था 5 is equal to q upon epsilon note था नहीं था 5 का formula क्या था 5 बैसिकल अगर अपन यह formula आपको याद दोगा 5 is equal to ea cos theta लेकिन मैं इस Gaussian surface माल area da ले लिया small area da ले लिया तब मैं इसको किस form में लिक रहा था e.da is equal to q upon epsilon note एक बारिक सी चीज़ और आपको ध्यान होगी कि वहाँ पर जो यह q था वो q कौन सा था and closed उस Gaussian surface के अंदर जो charge फसावा था उसकी बात यहां होती थी अब देखिए कितना easy हो गया है पहले दिन से कह रहा हूँ physics बहुत easy है थोड़ा सा बस दिमाग की नसों में खून थोड़ा सा तेज़ दोड़ाना पड़ता है जब उसको पड़ते है देखिए अब यह जो है यही मैं यहां लेके यहां क्या क्या है यहां electric field का source कोन होता है charge particle electric field का source कोन होता है charge particle mantic field का source कोन होता है current होती है mantic field का source कोन होता है current होती है तो यहां charge आया यहां current आई charge अगर enclosed है तो यह भी देखे देखे कहेगा कि मेरी current भी कौन सी होनी चाहिए enclosed enclosed होनी चाहिए क्या होनी चाहिए क्या है और डिटेल पढ़ेंगे अभी देखिए अब गोशियन सर्फेस की बात करता हूं गोशियन सर्फेस जो है वो आपने यहां पर कंसिडर की थी स्लेंडिकल, स्फेरिकल, क्यूबोड, क्यूब, जो भी जैसा आपको लगेगे इस पर्टिकुलर प्रोब्लम में हमें लिए यह सूटेबल गोशियन सर्फेस होगी वो आपने लिए आपकी प्रोब्लम सॉल्ट होगी यहां हम क्या कर रहे हैं यहां हम सर्फेस नहीं ले रहे ह क्या ले रहे हैं लूप लूप क्या होता है यह और देखना लूप क्या होता है यह two dimensional बोडी होती है जैसे एक सरकल ले लो एक स्कायर ले लो एक रैक्टेंग्लर ले लो इनको लूप बोलते हैं यह तो होगे symmetrical लूप बोलो या regular ूप बोलो, अगर मैं कुछ ऐसे भी ड्रो करूँ, जहां से यह स्टार्ट हुआ, वहां वापस आए खटम होता है, तो यह भी लूप है, इसको भी लूप ही कंसिडर करते हैं, यहां से आपका स्टार्ट हो रहा है, लूप, वहीं, अगर वो खुम के वहाँ ही खतम होता है, तो उसको हम लूप ही कंसिडर करेंगे, यहां हम लूप लेंगे, अब यह भी इमेजनली था गोशन सर्फिस, तो लूप भी आपका इमेजनली सर्फिस था, और इस सर्फिस के आगे, उस साइंटिस का नाम लगा, उसका नाम था गोश, तो गोशन सर्फिस बन गई, और यहां इस लूप के आगे, इसके साइंटिस का नाम लगेगा, इसको नाम बोलते हैं, एमपियर्स लूप, क्या बोलते हैं, एमपियर्स लूप, तो अब इस ampere loop में ये भी ले सकता हूँ में ये भी ले सकता हूँ तो अब जैसे मैंने इस charge को enclose किया किसके अंदर Gaussian surface को वैसे ही मैं इसका इसका सोरी यह रहा यह इन current, magnetic field का कौन source है? current source है इसको मैं enclose करूँगा, किस मैं enclose करूँगा? ampere loop में जैसे charge को Gaussian surface में इसके source को, electric field के source को आपने Gaussian surface में enclose किया वैसे ही, memantic field के source current को किस में enclose करूँगा? loop में, मैंने एक loop ले लिया अभी मैंने loop कैसा लिया? एक circular लिया कोई सा भी loop आप ले सकते हैं सब में से answer आएगा, लेकिन एक चीज, simplicity जिस loop से आपकी problem, जितने quickly solve होगी हमें वो loop को पहले खोजना है वो हम पढ़ेंगे, वो बात की बाते हैं, वो देखते हैं तो आपने ये loop ले लिया एक तरह से और इस loop को, जैसे अब इस Gaussian surface को आप लेते हो तो इस surface को area vector है, area vector है तो उसकी direction हुआ करती थी तो आप कुछ एक direction consider करते थे तो वैसे मैं इस loop की भी direction ले सकता हूँ तो मालो मैंने इस loop की direction ले ले, ये loop इस तरह से है ये loop इस तरह से है, ऐसे है, anti clockwise मैंने ये loop ले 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 तो अब ये क्या कह रहा है, अब देखो, अब ये क्या कह रहा है कि यहां पर देखो Electric Field है, अब देखो मैं यहां आपका पूरा MPiko इता हूँ, Electric Field है, अब हमारा काम क्या है, Mantic Field निकालना, Dot की जंगे, Dot आगया, वहार एर्या था कि गोशिन Sirface थी, surface के पास एर्या था, तो आपने area element लिया यहां क्या है loop है loop क्या है two dimension है इसके पास क्या होती है length होती है तो यहाँ आप length की form में element लेंगे और length की form element क्या ले लेए small अगरे total length L है इस loop की तो इसकी small length क्या होगा दियल है तो यहाँ area यहाँ length अब यह दियल तो क्या होगा इस पूरे length का एक small part है जिसे ये वाला DL ले लिया मैंने इस पूरे loop का small part DL है ऐसे बहुत सारे DL है उन सब को जोड़ूँगा तब जाके मुझे पूरा का पूरा magnetic film मिलेगा तो अब क्या करूँगा मैं integration line integral यानि पूरा line integral यानि पूरे loop को हमें count करके चलना है तो line integral B dot DL is equal to अभी एक चीज़ ले गई है यहां देखो charge enclosed था यहां I enclosed आ गया यहां देखिए epsilon node यह किसका constant था electric field के case में constant था magnetic field का constant भी हमने bio sound long पढ़ लिया है वो कौन सा है mu node वो कौन सा है mu node तो अगर यहां e node use हो रहा है तो यहां mu node use कर लेंगे ऐसा करते ही हमारा यह सारा expression आ गया है और इसी expression को हम क्या कहते हैं amperes circuital low एक question दिमार्ग में आ रहा था कि सर यह तो divide में है यह multiply में क्यों यह divide में यह multiply में क्यों देखिए ऐसा पहले भी किया आपने याद कि जी यह किसका है 1 upon 4 pi epsilon और जबकि उस case में constant क्या है था mu node upon 4 pi तो दोनों case में 4 pi 4 pi दो divide में ही है लेकिन इसमें यह permeability sorry permittivity electric field के inverse में थी और जबकि यहां mantic field के लिए यहां sorry यहां mantic field के यह directly है यहां क्या sense है कि vacuum में electric field maximum होता है vacuum में electric field maximum होता है और अगर कोई और medium vacuum के अलावा वहां आ जाएगा वो electric field को reduce ही करेगा पर ऐसा magnetic field के case में नहीं होता है magnetic field में क्या होता है ऐसे बहुत सारे magnetic material होते है जितना magnetic field अगर vacuum में बनता है उससे भी ज़्यादा strong magnetic field वो magnetic metal बना सकते हैं अब strong magnetic field कब बनेगा यानि magnetic field की value कब बनेगी जब उनकी permittivity उस magnetic field के directly proportional हो तब ही बनेगी inversely में काम नहीं चलेगा आगे बाद में समझ में ठीक है इसलिए हमने यहाँ भी यही क्या है और यहाँ भी आज हम यही करने वाले हैं अगर epsilon node divide में हैं तो mu node को multiply में रखते हैं यह दोनों एक दूसरे के opposite reciprocal चलते हैं यह हमारा statement आ गया है अब इसको और detail में पढ़ेंगी तो हमारा statement आ चुका है अब इसको और detail में देखते हैं अब देखे पहले चीज़ तो क्या आती है कि यह current जो है enclosed current अभी तो मैंने diagram में आपको केवल एक current लेके दिखा दी अगर मान लो अब multiple current महाँ से flow होती रहे अगर multiple wires अगर उस loop में से pass होते रहे तब हम क्या करेंगे जैसे मान लो एक condition में ले लेता हो यह आपने loop ले लिया ठीक है और यह आपका wire जा रहा है एक wire ओड जा रहा है एक wire यह जा रहा है मैंने तीन wire ले लिया ठीक है अब यह तीनों में देखो एक चीज़ तो ध्यान रखना यह current सब steady current होने चाहिए then consent current होने चाहिए तो इस point पर बनने वाला magic field भी वो भी कह रहेगा constant रहेगा जानी अब इस point पर magic field बन रहा है कितना किससे निकालना है इन तीनों से मिल के यहां कितना magic field बन रहा है तो जिस point पर निकालना है उस point को लेके जैसे वहाँ हम क्या करते थे फस चेप्टर में Gaussian surface को हम वैसे ही ड्रो करते थे अगर आप जाके पिछे वाला फस चेप्टर का वीडियो देखोगे कि Gaussian surface भी हम वैसे ही ड्रो करते थे कि वो point जहां हम electric field निकालना चाहते हैं वो point उस surface के उपर ही होना चाहिए वैसे जिस point पे यहां electric field निकालना तो हम जो loop select कर रहे हैं वो loop के उपर ही वो point होना चाहिए तो यह loop मैंने मालो select कर दिया है यह भी point है जहां electric field निकालना है यह loop image नहीं है तो यह impass loop हो गया ठीक है और इसको मैंने इस direction ले लिया सोरी यह anticlockwise direction में मैंने इसको ले लिया अगरे बाद समझे अब यहां आप देख रहे हों कि दो current तो एक direction जा रही है एक current opposite direction तो क्या यह current का जो nature है हम same consider करेंगे तो यहां हम क्या करने वाले हम यहां sign convention apply करेंगे देखो कैसे करूंगा अब इस point B का मैंटी निकालना है एंपे शलो से तो मैं एंपे शलो लिखूंगा new node अब यहां I enclosed आती है तो कितनी current है यहां पर एक current है I1 एक current है I2 और एक current I3 यह तीनो current तो है लेकिन तीनो अगर एक ही direction में होती तो मैं तीनों को positive पूट करता हूं लेकिन देखो एक दो एक direction में और एक opposite direction में तो अब मुझे एक direction positive select करने पड़ेगी एक direction मुझे negative select करने पड़ेगी कौन सी positive लोंगा तो इसका भी एक sign convention है आपका लूप आपने कैसे लिया ऐसे लिया है तो आप अपने लूप पर अपनी फिंगर्स रखो और फिर अपने थम को देखो आपके fingers के according अपने लूप को घुमा रहे हो तब थम आप कहा जा रहा है इस direction में अब इस direction में जो current है उसको आपको positive लेना है और उसके opposite जो current है उसको आपको negative लेना है तो आपके कौन कौन सी है यह direction यानि आई 2 आपका positive आई 1 आपका positive लेकिन आई 3 उसके opposite है यह negative तो हम इस expression को ऐसे लिख सकते हैं कि माई पास आपके मैं कहता हूं कि यह एक loop ओल लिया जिसमें से दो वायर जा रहे है ऐसे यह दो वायर जा रहे है दोनों बहुत close close current मालें दोनों wire हमें same current flow हो रही है और दोनों बहुत close है बहुत close का यह आपका loop है इस पर यह point है ठीक है यह दो वायर है अब एक वायर में current ऐसे जा रही है तो उससे जो magic field बनेगा वो कैसे बनेगा right hand thumb rule से इस तरफ बनेगा और दूसरा वाले current ऐसे जा रही है उससे magic field ऐसे बनेगा तो एक से उस point पर एक सोरी magic field ऐसे बन रहा है दूसरे से ऐसे बन रहा है दोनों में current same है दोनों wire में current same है और दोनों wire से मैंने distance भी approximate same ले लिए तो दोनों से बनने वाला मैंटिक फिल भी same ही बनने वाला है जब दोनों से मैंटिक फिल same बनेगा और दोनों मैंटिक फिल एक दूसरे के opposite होंगे तो क्या होगा 0 आना चाहिए आना चाहिए नहीं चाहिए दोनों एक दूसरे को cancel कर देंगे तो देखो 0 आ जाएगा अब यहाँ पर देखो आप इसमें क्या करोगे b.dl is equal to mu naught एक करंट i दूसरे करंट negative i क्यों एक दूसरे के opposite है एक को मैंने plus ले लिया एक को minus ले लिया i minus i 0 तो आपका b.dl is equal to 0 अब dl तो length यहाँ पर दिख रही है क्यों length आपने select की है तो length तो 0 है नहीं अब दो चीज मल्टिप्लाई हो रही है product 0 आ रहा है इसका मतलब दोनों में से कोई ना कोई एक 0 है length आपको दिख रही है कि dl की value कुछ ना कुछ physical value है तो कौन बचा फिर magic field जो 0 हो सकता है इसका मतलब magic field 0 है तो यहीं चीज हमने practically देख लिए कि एक magnetic field इधर बनाएगा एक magnetic field इधर बनाएगा और यहीं हमने इस ampere slow से भी देख लिए कि यह भी 0 ही answer दे रहा है अब मेरे साब से आपको थोड़ा बहुत यह किलिए हुआ है कि ampere slow basically है क्या और कैसे इसको apply करना है क्या क्या हमें sign conventions लगाने अब देखो होता क्या है कि यह जो loop का selection होता है कि loop आप circle loop लेंगे square loop लेंगे कैसा loop लेंगे वो बड़ा important होता है देखिए ऐसा कुछ नहीं है कि loop आप कैसा भी लेजिए आपकी problem solve होगी यहनि amper slow आप किसी भी condition में apply कर सकते है लेकिन हम यह search out करते हैं कि कौन से loop का selection हम कि particular situation पर करें ताकि हमारी problem simplify हो जाए और बहुत कम steps में हमारा answer आजाए देखो मैं थोड़ा complex आपको example देता हूँ और फिर उसको हमने कैसे simplify किया है हमारे amperes loop के selection से thinking किलिर हो जाए amperes loop को लेकर हूँ देखिए अभी यह wire वाला example लेंगी आईए board पे आईए फटाफट देखिए यह रहा माली जी यह state wire है यह state wire है और इसको लेकर मैंने कुछ ऐसा loop slat कर लिया एक irregular slat कर लिया कुछ एक example मैं दूँगा starting में आपको किल हो जाएगा इसमें क्रण आई flow हो रही है ठीक है अब आपको कोई mantic field निकालना है क्या निकालना है mantic field निकालना है अब देखो यहां से माल लो मैं यहां से start करता हूँ अब यहां से आप distance देखोगे तो कुछ distance आएगी यहां पर यह आ डिस्टेंस पर कोई पॉइंट है से टेंथ क्लास से आप पढ़ते आ रहें कि state wire में अगर आप क्रण फ्लो करते हो तो उसके चाओधर mantic field बनते हैं वह mantic field कैसे होता है concentric होते है कैसे होते हैं concentric होते है और उनका center कौन होता ओ वो wire होता है होता कर नहीं होता है होता है तो अब यह स्का मार्म यह बना होगा इसको यह मौन कोई में कोई मैं मृने होगा और वह एक लूप में होता है एक शेप में होता है अब देकर यहां का जो मैं टिक फिल यह invent गया इस point का DL भी आपका ये ले लिया आपने माल लीजिए अब इस point पे देखो Mantic fill आपका ऐसे बनता दिख रहा आपको ये इसका tangential है लेकिन इसका आपका DL है वो DL आपका ये रहा तो यहां angle कुस थीटा बन रहा है ऐसे मैं Mantic fill तो ये रहा और आपका DL ये रहा लूप का ये डील है से बन रहा है तो देखो आप अलग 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 angle आ रहे है आ रहे कि नहीं आ रहे है यानि अगर मुझे इसका Mantic fill निकालना हो तो वी नौ know डाई ये करूंगा i में मुझे कोई दिक्कत नहीं मुझे कोई दिक्कत नहीं है करूंगा अब इस डील की लिए मैंने फुर्ट किया इस डील की में कॉस्ट थिटा करूंगा इस डील के लिए कॉस्ट थिटा है अगर मानलोग कॉस्ट थिटा जीरो है 30 है 45 है जिनकी values आपको याद रहती है जो आप 10th class से पढ़ते हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं है तब तो आपका loop से कोई दिक्कत नहीं है आपका problem सोल हो जाएगी लेकिन हम क्या कोशिश करते हैं कि हम इस cost theta को कैसे ने कैसे simple की form में रखें simple form मतलब या तो यह theta हमारा 0 रहना चाहिए यह theta क्या रहना चाहिए जिरो होना चाहिए यह कब possible है जब आपका mantic field आपका पहली condition जब आपका mantic field आपके loop के साथ loop यानि डियल element के साथ tangential हो कैसा हो tangential हो अब example दूँगा मैं आपको tangential होना चाहिए या फिका कर दें इसको theta को 90 कर दो सारा जोड़ी खतम कर दो theta को 90 कर दो cos 90 कितना होता है 0 होता है cos 90 0 तो यह पूरा 0 हो जाए बात यह खतम हो जाए ठीक है तीसरा ऐसी condition बन जाए अभी वाली condition कि आपका mantic field पूरा ही vanish हो जाए जीरो हो जाए वहां से खतम ही हो जाए mantic field के आप भी पूरा का पूरा खतम ही हो जाए इस तरह से आप loop ले लो vanish हो जाए तो इन तीन conditions को हम लाने कोशिश करते हैं आगे जो हमारी application हम पढ़ने वाले हैं उसमें हम यह कोशिश करेंगे कैसे हम उसको tangential बनाए कैसे हम उसे perpendicular बनाए और कैसे हम किसी एक segment का mantic field ही 0 कर दे ताकि बाकी segment से हम easily calculation कर सके है तो अब यह loop मैंने यहां नहीं लिया इस loop में problem कहा रही थी कि कहीं deal के साथ theta मानलो 45 डिगरी नहीं है 46 बन गया 46 बन गया तो फिर उसके लिए आपको 46 को 46 की value पता करने पड़े है को स्मानलो 23 बन गया को 16 बन गया 16 को स्मानलो 42 बन गया तो इन सब की value हमें याद रहने वाली है नहीं इतना time हम मिलने वाला नहीं एक्जा क्या किया कि मेरा loop का selection क्या रहा कि मैंने वह loop tangential लिया किसके मैंटिक फिल के कैसे अब इसी को देखो मैं कैसे change कर देता हूं और आपकी समझ्चा का समधन कर देता हूं अब मैंने ये loop ले दिया अब आपको पता है कि इसके चात्र जो मैंटिक फिल बनेगा वो भी circular बनेगा लूप भी मैंने शर्कुलर ले लिया यानि इसके चात्र जो मैंटिक फिल बनेगा वो इस loop के along भी बनेगा ये देखो बना गी नहीं बना इह dotted पार्ट क्या मानलो ये आपका जो सोलिल लाइन है वो क्या हो गया आपका सर्कुलर लूप हो गया ठीक है तो अब देखो आपका डियल अगर मैं लूप तो ये डियल यह रहा और इस पॉइंट का मैंटिक फिल भी आपका ऐसे आगया तो यहाँ थीटा कितना बन गया जीरो बन गया किसी भी प पूरा सर्कल जो है या सर्कल पूरा और चाहिए सेम डिस्टेंस पर है और एक सेटीन में यह बराबर एक पॉइंट इस वाइड सेंट पर यह संब ने से बंने वाला मैंटिक फिल कॉस्टेंट होने से इसकों बाला सकते है अंदर बच जाएगा mu not बच जाएगा i बच जाएगा अब इस dl को सबको मैं add करूँगा dl को मैं सबको add करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा एक circle का circumference सारे dl add करूँगा तो मुझे l मिलेगा integration of dl मुझे l मिला और l क्या है इस circle का circumference है और वो कितना होता है 2 pi r तो यह मैंने 2 pi r ले लिया is equal to mu not i कहाने कालना है इस wire से r distance पर कितना mantic fill बनेगा यह आपकी problem solve होगी b को रखो यहाँ पे और बाकी mu not i तो आपका था ही नीचे 2 pi r चला गया अब देखो infinite wire के लिए infinite wire से कितना mantic fill बनता r p byo sawat log की application चले जाओ जो मैंने आपको finite wire से कितना mantic fill बनता वो निकालने के बाद में special case बताया था कि अगर wire infinitely long हो तो कितना mantic fill बनता है यह आपका answer आ रहा है तो ऐसे हम mps low से भी इसकी value निकाल सकते हैं cbac मे cbac मे mps low से infinite wire का mantic fill निकालना syllabus में है जबकि मैंने bio sawat log से भी आपको बताया है तो आप आपको समझ में आगए मेरे ख्याल में कि basically mps low क्या है और कैसे हम इसका use करते हैं अब एक example दे लेते हैं last अपना उसके साथ यह आपको चीजे clear हो जाएगी यह example NCIT exercise में भी है उसके अलावा cbse 2010 में आया है और cbse 2016 में भी आया है इस example से आपको mps loop की पूरी कहानी पूरा लेखा जोका समझ में आ जाएगा और फिर आपन अगले वीडियो में मिलेंगे इसकी applications के साथ में solonoid और toroid ठीक है infinite wire वाली application भी है लेकिन मैंने यहां पता दिये आपको अब solonoid और toroid दो बचे है वो अपन अगले वीडियो में discuss करेंगे ठीक है जो NCIT में NCIT example है यह साथ में 2010 और 16 cbse में आया हूँ है caution क्या है वो कि एक आपका current carrying conductor है excellentical current carrying conductor है ठीक है इसमें पूरे में पूरे में current I flow हो रही है इसके outside एक point है और एक inside एक point है इसकी खुद की radius इस current carrying conductor खुद की radius यह है आपसे पूछ रहा है कि outside the conductor और inside the conductor हमें magnetic field बना के बताओ कितना magnetic field बनेगा वो निकाल के दिखाओ तो देखो हम कैसे करेंगे हम ampere slope का यूज करेंगे क्या करूंगा देखो यह मैंने ले लिए लिए कि देखो अब distance हमेशा center से count करते हैं तो मैंने यह distance पहले outside निकाली तो मैंने यह distance मान लो R है outside एक point R distance पह है यानि यह R क्या है actual में इसकी radius से ज्यादा होगया इसमें जो कोई दो रहा है नहीं आपके ठीक है यह point हमने ले लिया अब मुझे क्या करना है क्योंकि अभी आपने देखा है हमें ampere slope बनाना है तो पहले मैं एक ampere slope बनाऊंगा और मैं उसकी symmetric according एक circular ampere slope बनाऊंगा क्योंकि इस wire में जब current flow ऐसे हो रही है तो इसका loop से romantic field बनेगा concentric circles बनेगे तो circle के ही tangential रहने वाले हैं यह circle के ही tangential रहने वाले हैं इससे मुझे बड़ी दिक्कत नहीं आने वाली है यह tangential ले लिए ampere slope apply कर तो v.dl is equal to mu not i ठीक है b constant रहेगा क्योंकि हर एक point इसका a distance पे इस wire के चात्र जो loop घुम रहा है उससे हर एक point क्या है a distance पे और सब के लिए current कितने enclose है current i enclose है तो सब के लिए क्या हो जाएगा b dot constant है तो b भारा गया dl mu not i i enclose current है dl क्या है dl इसका circumference जाएगा अभी बताये मैंने आपको इसका circle का circumference हो जाएगा वो जाएगा 2 pi r तो यह हो जाएगा 2 pi r एक तरह से अभी वाला ही derivation हो गया है यह बात समझे मैं आपकी यहां तर तो कोई बड़ी बात नहीं थी यानि outside mantic film मैंने निकाल लिया है mu not i upon 2 pi r अब inside निकालना है वो थोड़ा से interesting है देखे कैसे हम निकालते है inside का ठीक है अब मालीजे मैंने एक point inside ले लिया है यह point मैंने inside ले लिया तो अब मुझे inside है ampere slow apply करना है तो मैं यहां पर भी loop बनाऊंगा तो मैंने यह loop बना दिया आई होप सबको लूप दिख गया होगा यह loop जिसकी radius मैंने r ले ली क्यों r distance में निकालना है इस case में यह क्या है इस current carrying conductor की radius से छोटा है तो r less than a है अब इस situation में क्या है कि यहां ते पर दिक्कत नहीं है आपका b b a जाएगा अभी क्या था पर ने तो पाई आर इसका circumference बजाएगा यह बी डॉट डियल होता है ठीक है और टेंजिंशियल इसका मतलब theta 0 है इसलिए हमने cos theta को पहलेट आ दिया is equal to mu naught अब मैं यहां i नहीं ले सकता अब मैं यहां i dash ले रहा हूँ जिसकी value मुझे निकालनी पड़ेगी क्योंकि यह जो current caution according यह current i flow हो रही है वो पूरे wire में से flow हो रही है अब आपने जो loop लिया है वो पूरे wire में नहीं है यहां से current यह जारी केवल total current इसमें से i जारी है लेकिन इसमें से इस loop में से केवल इतनी ही current जारी है यानि इसका नाम में ले लिया i dash यानि i dash current जारी है अब इस i dash की value आपको बड़े simple तरीके से आप निकाल सकते हो यानि आप यह कह सकते हो कि cross section area कितना है इसका cross section area कितना है इसका cross section area है pi a square pi a square इसका cross section area है तो पाई A square cross section area से कितनी करण flow हो रही है I flow हो रही full ठीक है तो unit area से कितनी flow होगी basic पता ही आपको कितना हो जाएगा पाई A square से divide कर देंगा अरे ऐसा तो है कि अगर 10 लोग मिलके 10 लोग मिलके अगर 20 पेड़ काटते हैं तो एक आदमी कितने पेड़ काटेगा आपका अंसलों का 2 पेड़ काटेगा तो आपने क्या किया यहां 20 था यहां 10 था 10 को 20 से divide कर दिया तो मैंने क्या किया इस I को पाई A square से divide कर दिया तो मुझे पर unit cross section area से कितने करण flow होने वाली है उसकी value मिल गई लेकिन मुझे किसकी चाहिए मुझे इस वाले loop के cross section area से कितनी करण flow हो रही है वो चाहिए जिसका नाम ideas है इसका कितना area है इसका area है पाई A square तो पाई A square area से कितनी flow होगी तो वही बात है इसको ऐसे रखा पर जिट को और multiply कर दिया पाई A square से यानि 10 लोग मिलके 20 पेड कारते हैं तो एक आज में कितने काट रहा है 20 बटे 10 20 डिवाइड बाई 10 और मैं कहरा हूं 5 कितने काटेंगे तो पाउस जब मिलपूसा 5 कितने काटेंगे तो 20 अपॉन 10 को आपने 5 से डिवाइड कर दिया तो किनस का answer आगे आपका 10 यह आना चाहिए तो यह हमारा यह पाई A square से कितनी करंट फ्लो होगी और वो करंट का नाम क्या है हमने क्या दिया है आई डेस नाम दिया यहनि मुझ और N close कर आई डेस की वेल्यू कितनी है I देखो R square divided by A square ठीक है अब आपका B का answer आगे B is equal to mu naught ठीक है I R square divided by 2 pi R A square R से R cancel होगी है यहां आप देखो outside की जब बात कर रहा हूं तो यह R के साथ में inversely proportional है और अब आप देखो यह B semantic fill R के साथ क्या है directly proportional है इसका मतलब अगर R आपकी 0 है तो आप इसके axis पे है और फिर जैसे जैसे R की value आप increase करोगे जब आप inside है R की value आप increase करोगे आप inside है तो R के साथ साथ आपका semantic fill बढ़ेगा कब तक जब तक आप बहार नहीं अगरते है और जैसे ही आप बहार आओगे तो अब आपका semantic fill R के साथ inversely proportional है यानि semantic fill के साथ साथ आपकी current की value sorry distance के साथ साथ आपकी semantic fill की value decrease होना शुरू हो जाएगी और यह ग्राफ बनाता हूं ग्राफ बनाते सारे चीज़े किलियर हो जाएगी यह मैंने ग्राफ ले लिया यह semantic fill है आर की value है यह आर है आर जब 0 है तो आर जिरो का होगा इस axis पर यहां पर आर जब 0 है inside आर जिरो तो बैंटिक fill 0 ठीक है फिर आर की value बढ़ाओ आर की value बढ़ेगी तो inside the conductor R के साथ साथ B क्या है directly है तो R बढ़ेगा तो B बढ़ेगा R बढ़ेगा तो B कब तक जब तक R उसकी radius के बराबर ना हो जाए conductor की radius जो की A है और अब आप A से और भाग जाओगी तो आप outside the conductor आगे और outside the conductor आप R के साथ अब B decrease होना शुरू हो जाएगा यानि अब आप आगे बढ़ोगी तो आप ये inversely proportional hapograph इस तरह से बनेगा decrease होना सुरू हो जाएगा तो ये सारा कुछ अपने ampere slow के बारे में आज पढ़ा था और आपको बहुत सारी बात थे ampere slow के लिए मता दिये अगर कोई doubt हो तो आप comment box में doubt पूछ सकते हैं कोई दिक्कर से पूछ सकते हैं आज हम इतना है पढ़ेंगे अगले वीडियो में मिलेंगे अब हम वहाँ पढ़ेंगे ampere slow की applications पढ़ेंगे एक solenoid होगा उसके अंदर mantic feel कितना बढ़ेगा एक toroid होगा उसके अंदर कितना mantic feel बढ़ेगा वह हम आप अगले वीडियो में पढ़ेंगे till then bye thank you so much